हेलो स्टूडेंट्स, तो आपका इंतजार हुआ खत्म और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर ने परीक्षा 2021 के लिए जो संशोधित जो पाठ्यक्रम था वो आपका जारी कर दिया है। तो आप सभी शिक्षक साथी और कक्षा 12 के जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो सिलेबस है वो आपका आ गया है। तो इसमें कोरोना की वजह से जो टाइम टेबल के लिए जो डाउट्स चल रहे थे कि सिलेबस में क्या रहेगा, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो उसका जो पूरा जो वीडियो में आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिंदी अनिवार्य का जो पेपर है कि परीक्षा योजना किस तरह से रहेगी, प्रश्न पत्र के लिए अंक, सत्रांक, पूर्णांक किस तरह से रहेंगे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो वीडियो को आप पॉज करके भी देख सकते हैं और इसके अलावा अगर आप चाहते हैं तो इसकी डिस्क्रिप्शन से आप इसको वीडियो को भी डाउनलोड, PDF को डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंग्लिश कंपलसरी का जो पेपर है, यहाँ पे की जो टोटल जो मार्किंग है वो किस तरह से की गई है कि जिसमें कॉम्प्रिहेंशन है या जो नोट मार्किंग है वो किस तरह से दी हुई है। और यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो आप देख सकते हैं कि जो थियोरेटिकल जो पेपर है इसमें से जो कंप्यूटर का जो पेपर है वो इंपॉर्टेंट है। कि मैं योगेश कुमार गुप्ता हमारे YouTube channel knowledge system में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं और मैं खुद एक स्वयं एक कंप्यूटर टीचर हूं, तो मैं आप सभी कंप्यूटर के जो स्टूडेंट्स हैं उसके लिए मैं आपको बता देता हूं कि इसमें अब की बार चैप्टर हटाने की बजाय आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे कि मैंने मेरे जो सभी स्टूडेंट्स हैं उनको मैंने पहले एक बार बताया था कि PLSQL का पूरा चैप्टर हटाया जाएगा, तो कंप्लीट चैप्टर यहाँ से हटा दिया गया है। जहां से सोर्टिंग, स्टैक और लिंक लिस्ट के जो कंप्लीट तीनों के तीनों जो चैप्टर हैं वो यहाँ से रिमूव कर दिए गए हैं। साथ ही यहाँ से function overloading, return function, overloading operator, hierarchical inheritance के जो चैप्टर थे वो यहाँ से हटा दिए गए हैं। और यहाँ से चैप्टर नंबर 13 में से जो वीक एंटिटीज है उस पार्ट को यहाँ से हटा दिया गया है। तो ट्रांसलेटिंग ER डायग्राम को यहाँ से हटा दिया गया है। और जो भी पाठ्यक्रम अब बचा है तो उसको आप यहाँ से देख सकते हैं कि जो थ्योरेटिकल जो पेपर था वो आपका 70 मार्क्स का रहेगा, प्रैक्टिकल आपका 30 मार्क्स का, जैसा कि हमेशा होता आया है। तो जो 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 टाइटल और सब्जेक्ट जो मैटर रहेगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे डेटा स्ट्रक्चर जिसमें आपका फर्स्ट चैप्टर की वो भी आपका कंप्लीट यहाँ से रख लिया गया है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड विद C++ आपको यहाँ से रख लिया गया है जो कि 16 मार्क्स का है। और यूनिट नंबर और यहाँ से आप रिलेशनल डेटाबेस के जो टॉपिक्स हैं वो यहाँ पे देख सकते हैं। तो जल्द ही 12th class के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं वीडियोस बनाऊंगा जिसमें आपको 12th के सिलेबस के अकॉर्डिंग अभी तक मेरे पिछले जो 55 वीडियो आप यहाँ से देख सकते हैं जो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, जिसमें मैंने कक्षा 12 के rajasthan board के जो स्टूडेंट्स हैं उनको मैंने टीचिंग करवाई है, तो आप सभी उसमें भी आप देख सकते हैं। तो जो प्रैक्टिकल का जो पेपर है वो आप यहाँ से देख सकते हैं कि जो डिटेल डिस्क्रिप्शन है जिसके अंदर आपको प्रोग्राम बनाने रहेंगे और इसमें आपका 20 मार्क्स का 5 मार्क्स की जो फाइल होगी और वाइवा जो होता है 5 मार्क्स का वो उसमें पता लगेगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि जो प्रायोगिक परीक्षा का जो पाठ्यक्रम है वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके अलावा जो अन्य विषय आपके हैं जैसे कि यहाँ से आप देख सकते हैं कि जो पब्लिक एड का जो विषय है, और इस तरह से आप इस चीज को आप देख सकते हैं कि पब्लिक एड, इनके अलावा लगभग सभी विषयों का जो पेपर है वो आप यहाँ से देख सकते हैं कि राजनीति विज्ञान पॉलिटिकल साइंस के लिए जो पेपर है वो किस तरह से आपका जो बना हुआ है। साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इनके अलावा जो पेपर है आपका जो पूरा जो सिलेबस है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो इसको आप एक एक करके स्क्रॉल करें और आप इनको यहाँ से देख सकते हैं कि जो साइंस का जो सिलेबस है, तो 12th class का जो पूरा सिलेबस है वो यहाँ से देख सकते हैं। अगर वीडियो में अगर आपको नहीं पता लग रहा है तो डिस्क्रिप्शन में आप जरूर क्लिक करें और यहाँ से इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आप जुट जाइए अपनी पढ़ाई में, क्योंकि समय कम बचा है, क्योंकि बोर्ड का एग्जाम अब जल्दी ही होने वाला है और जो टाइम टेबल के अकॉर्डिंग जो सिलेबस आपके पास बचा है तो इसका जरूर से एक प्रिंट निकाल लीजिए और जो जो भी टॉपिक आपके एग्जाम में आने वाले हैं केवल उन्हीं सिलेबस पर आप अपना बिल्कुल ध्यान को केंद्रित करें। तो दोस्तों आज का वीडियो हमारा कैसा लगा? अगर आप कंप्यूटर के स्टूडेंट्स हैं rajasthan board 12th class के, तो हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जल्दी ही ऑनलाइन क्लासेज स्टार्ट होंगी जिसमें 12th class का जो पूरा सिलेबस है वो आपका पॉइंट टू पॉइंट जो सिलेबस अभी बचा हुआ है उस सिलेबस के अकॉर्डिंग आपकी क्लासेज लगेंगी, जिसमें वीडियो डिस्क्रिप्शन के जरिए आप यहाँ से देख सकते हैं। तो हमारे चैनल को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक जरूर बताएं।